नमस्कार, स्वागत है आपका सात बजे की खबरों में। मैं हूँ अमृता राय। सबसे पहले दिन भर की सुर्खियाँ। उपचुनाव में बीजेपी को बड़ा झटका। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी ने छीनी आठ सीटें। राजस्थान और गुजरात में कांग्रेस को फायदा। लोकसभा की तीन सीटों पर कोई उलटफेर नहीं। भारत वियतनाम तेल ब्लॉक करार पर चीन का ऐतराज। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, होगी नए अध्याय की शुरुआत, कल आएँगे चीन के राष्ट्रपति। जम्मू कश्मीर में राहत और पुनर्वास के काम में तेजी, हालात में सुधार, जम्मू श्रीनगर हाईवे खुला, वायुसेना प्रमुख ने किया पीड़ित इलाकों का दौरा। विक्रम विश्वविद्यालय के कुलपति के साथ वीएचपी और बजरंग दल के कार्यकर्ताओं की मारपीट मामले में गिरफ्तारी नहीं, पुलिस कर रही है वीडियो की जांच। और ई रिक्शा को लेकर सरकार 10 दिन में जारी करेगी अधिसूचना, प्रस्तावित मसौदे में लाइसेंस जरूरी, 25 किलोमीटर प्रति घंटा होगी स्पीड, लोगों से मांगी गई राय। और आइए देखते हैं आज की सबसे बड़ी खबर। तीन लोकसभा सीट और 33 विधानसभा सीटों के लिए हुए उपचुनाव में बीजेपी को बड़ा झटका लगा है। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी ने बीजेपी से आठ सीटें छीन ली हैं। वहीं राजस्थान और गुजरात में कांग्रेस ने शानदार प्रदर्शन किया है। बीजेपी के लिए राहत देने वाली खबर बंगाल से है, जहाँ उसे बसीरहाट सीट पर जीत मिली है। और उपचुनाव नतीजों को लेकर कांग्रेस और समाजवादी पार्टी काफी उत्साहित हैं। वहीं बीजेपी से स्थानीय मुद्दों पर लड़ा गया चुनाव बता रही है।
और मोदी जी जिस दिन प्रधानमंत्री बनने के बाद पहली बार गुजरात की यात्रा कर रहे हैं, उस दिन गुजरात में भारतीय जनता पार्टी से कुछ सीटें कांग्रेस ने छीनी है, तो ये कांग्रेस के लिए अच्छी बात है।
अपने आठ साल के कार्यकाल के बाद जनता ने इस प्रकार कभी नकारा नहीं है। ये अपने आप में इन आठ महीनों के अंदर अंदर सरकार चार में से तीन सीट खो चुकी है।
बहुत बड़ी उपलब्धि उत्तर प्रदेश में है कि समाजवादी पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी को बुरी तरीके से परास्त किया जब बीएसपी भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ी थी।
एक बहुत स्थानीय होते हैं और उसको उसी नजरिए से देखना चाहिए। उसमें से तुरंत यह अर्थ निकालना कि मोदी जी की या बीजेपी का समर्थन कम हो रहा है, वेव कम हो रहा है, वो गलत तो साबित होगा। आने दो महाराष्ट्र और हरियाणा के चुनाव, दिखा देंगे दम।
चुनाव अधिकतर के परिणाम जो सामने होते हैं वो अब स्टेट गवर्नमेंट उस पर काफी हद तक हावी होती है। हम लोग हम लोग देखिए, जहाँ मैं गया था दोनों जगह हम लोग जीते हैं।
तो बीजेपी की हार की वजहें क्या हैं और बीजेपी इससे क्या संदेश ले रही है, इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं बीजेपी के प्रवक्ता संबित पात्रा। संबित, बहुत स्वागत है आपका। क्या बीजेपी इन चुनाव से कोई संदेश ले रही है, कैसे देखती है बीजेपी इसे?
नहीं, स्वाभाविक रूप से संदेश ले भी रहे हैं और संदेश लेना भी चाहिए।
हम्म।
अब देखिए, हम एक मैच्योर्ड पॉलिटिकल पार्टी है, लोकतांत्रिक तरीके से काम करते हैं, जनता के निर्देश को, आदेश को हमेशा शिरोधार्य करते हैं। वैसी परिस्थिति में अगर हमारे को नुकसान हुआ है, तेईस सीटों पर लड़ा गया, आज बत्तीस सीटों का रिजल्ट आया है, लगभग उसमें बारह तेरह सीटों पे हमारी जीत हुई है, बाकी बाकी अन्य पार्टियों ने दूसरों सीटों को जीता है।
जी। हम्म।
स्वाभाविक रूप से ये जीत होते हुए भी एक झटका तो है हमारे लिए, अधिक सीट हम लाए हैं मगर हमारे लिए झटका है और हमें चिंता अवश्य करना चाहिए, इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए।
हम्म, हम्म।
सीट बाय सीट इंट्रोस्पेक्ट करके क्या हमसे गलती हुई वो हम अवश्य उसको ठीक करेंगे।
आप ये बताइए कि क्या बीजेपी इसे अपनी स्ट्रेटजी की हार भी मानती है? अगर आप कह रहे हैं कि आत्मचिंतन करना चाहिए, तो क्या आप ये भी मानते हैं कि ये आप लोगों की स्ट्रेटजी में कोई कमी रही?
देखिए, ये जो लोकल चुनाव होते हैं, विधानसभा के चुनाव होते हैं, बाईपोल होते हैं, इसमें दो विषय बहुत ध्यान देने योग्य है। एक तो जो बाईपोल्स के चुनाव होते हैं उसमें कहीं ना कहीं एक कॉम्प्लेसेंसी जरूर रहता है। वैसे तो हम सजग होकर काम करते हैं, हर कार्यकर्ता लगता है, मगर जनता की ओर से भी रहता है कि नहीं इसमें कोई करो या मरो की स्थिति नहीं होती है, इसलिए हर कोई, जनता भी थोड़ा कॉम्प्लेसेंट रहते हैं कि जाके बहुत जो हमारा कैडर होता है कि हर कोई घर से निकल कर वोट करे, शायद उस विषय में चिंतन नहीं करता है। और स्ट्रैटेजी बनाने वाले भी जो पार्टी में होते हैं वो भी थोड़े कॉम्प्लेसेंट होते हैं। आप अगर भारतीय जनता पार्टी को देखेंगे तो जिस प्रकार से बड़ी जीत उत्तर प्रदेश में हाल के दिनों में तीन महीने पहले रही है, स्वाभाविक रूप से भारतीय जनता पार्टी के लिए हर्ष का विषय उत्तर प्रदेश में था, मगर वहीं कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के लिए करो या मरो की स्थिति वहां उत्पन्न हुई पड़ी थी, उनको ऑक्सीजन की आवश्यकता थी जीने के लिए, तो स्वाभाविक रूप से जोर शोर लगा दिया, पूरे कण कण से उन्होंने झोंक दिया होगा अपने आप को समाजवादी पार्टी में।
जी। हम्म।
और कहीं ना कहीं क्या कोई कॉम्प्लेसेंसी भारतीय जनता पार्टी की ओर से थी, ये हम चिंतन जरूर करेंगे। इसे लोकल इश्यूज के रूप में ही देखना चाहिए, नेशनल परिप्रेक्ष्य में इसे देखने की
चलिए, लेकिन क्या आप जब चिंतन करेंगे तो ये भी मानेंगे कि ये टीम की हार रही या फिर इंडिविजुअल्स की हार रही? क्या ये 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 आप लोगों के आत्मचिंतन में ये बात आएगी? क्योंकि मैं इसलिए ये सवाल पूछ रही हूँ कि पार्टी के प्रेसिडेंट उत्तर प्रदेश के प्रभारी हैं, क्या आप इसे टीम अमित शाह की हार मानते हैं?
नहीं, ये किसके कारण से क्या हुआ है ये तो चिंतन के पश्चात ही मालूम पड़ेगा। अगर पहले से ही मुझे मालूम होता या किसी को भी मालूम होता कि किसके कारण से, किसमें गड़बड़ी के कारण से हार हुई, तो फिर हम चिंतन करते ही क्यों। मगर मैंने जैसे कहा कि ये बहुत ही लोकल लेवल में लड़े जाने वाले चुनाव होते हैं, इसके रिजल्ट्स भी लोकल होते हैं, इसके पीछे हार या जीत के जो कारण होते हैं वो भी क्षेत्रीय होते हैं, तो इसको अवश्य हम ढूंढेंगे, मगर इसे बहुत बड़े झटके के रूप में नहीं देखें।
अगर लोकल लेवल पे लड़े जा रहे चुनाव और नतीजे भी लोकल लेवल पे होते हैं संबित, तो क्या आप ये मानते हैं कि समाजवादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश में अच्छा काम किया जिसकी वजह से उसे लोकल समर्थन ज्यादा मिला और आप लोगों को नहीं मिल पाया?
देखिए, ये मानना भी अभी बिल्कुल बहुत प्रीमेच्योर होगा। स्वाभाविक रूप से उनके कार्यकर्ताओं ने कुछ तो अच्छा काम किया होगा, ज़्यादा मेहनत की होगी, तभी तो ये सीट निकल के आई है।
हम्म।
क्यों ज़्यादा उनके कार्यकर्ताओं ने मेहनत की, कहाँ हमारे कार्यकर्ताओं से चूक हो गई, ये विषय चिंता का जरूर होता है।
सिर्फ कार्यकर्ताओं को श्रेय देंगे, सरकार को नहीं?
मगर एक जो महत्वपूर्ण बात यहाँ से है और जिसको मैं नहीं, मैं सरकार को इसमें बीच में बिल्कुल नहीं लाना चाहूँगा। मैं एक बात यहाँ याद दिलाना चाहूँगा कि आप देखिए, हमने अच्छे दिन के वायदे किए थे। अच्छा दिन का डेफिनेशन क्या होता है? अच्छा दिन का बहुत मूलभूत डेफिनेशन होता है जहाँ आपकी ग्रोथ बढ़ रही हो और जहाँ महंगाई दर कम हो रहा हो। ये संगम जहाँ होता है वो उसे अच्छे दिन कहते हैं। और आप देखिए, मोदी जी के आने के सौ दिनों के अंदर ऐसा एक संगम का निर्माण हुआ है कि जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो अब बढ़ने लगी है, पाँच दशमलव सात हो गया है। जो इन्फ्लेशन दर है वो कम गया है, पहली बार पाँच साल में ऐसा हुआ है, वो तीन दशमलव चार हो गया है। तो इसके जो संगम को ही अच्छा दिन कहते हैं, वो अब इतनी जल्दी नहीं दिखेगा, सब कुछ वक्त लगेगा, कुछ महीनों बाद, कुछ दिनों बाद ये सब जनता देख पाएगी।
मतलब आप ये मान रहे हैं कि उसका असर देर से आएगा। हम हम उसके असर को देखेंगे कि महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में, हरियाणा विधानसभा चुनाव में किस तरह का रहा। लेकिन अगर हम उत्तर प्रदेश के उदाहरण को, जैसा आप कह रहे हैं कि स्थानीय मुद्दों पर चुनाव लड़ा गया और इस वजह से वहां पर स्थानीय समीकरण ठीक बैठे, तो स्थानीय समीकरण राजस्थान में क्यों नहीं ठीक बैठे? राजस्थान में क्या हो गया?
नहीं, ये भी चिंता का विषय है। स्वाभाविक रूप से राजस्थान में भी अगर तीन सीट कांग्रेस के पास चली जाती है तो मैं किसी और के सर पे ये ठीकरा नहीं फोड़ सकता। पार्टी प्रवक्ता के होने के नाते मैं जरूर कहूँगा कि हमें इस पे चिंतन करना चाहिए, कहाँ पे गलती हुई, क्या पार्टी ने टिकट देने में कोई गलती की, क्या यहाँ के जो कार्य कार्यकर्ता हैं उन्होंने किसी प्रकार का कोताही बरता। ये सब विषय बिल्कुल एक दिन में संभव नहीं है। इसमें कमेटी बन के पार्टी जरूर चिंतन करे।
लेकिन लेकिन रिजल्ट आए कई घंटे गुजर चुके हैं और संबित आप सुबह से लगातार तमाम चैनलों पे बैठे हुए हैं और हम देख भी रहे हैं, आप लोगों की एनालिसिस भी देख रहे हैं।
मैंने कहा ना, हम एक लोकतांत्रिक पार्टी है, जनता ने
एक चीज़ बताइए, बीएसपी ने चुनाव नहीं लड़ा उत्तर प्रदेश में, क्योंकि ज़्यादा दांव उत्तर प्रदेश में था, इसलिए मैं इस सवाल बार बार उत्तर प्रदेश पे ले जा रही हूँ। बीएसपी ने चुनाव नहीं लड़ा उत्तर प्रदेश में, इसके संदेश क्या रहे?
नहीं, स्वाभाविक रूप से जो आज सुबह से मैं मैं भी एनालिसिस सुन रहा हूँ, देख रहा हूँ, दो तरह के इसमें विषय उठते हैं।
हाँ,
कुछ लोगों ने कहा कि बीएसपी चुनाव नहीं लड़ी तो उसका फायदा जो है भाजपा को मिलना चाहिए, तो दूसरे पक्ष का सवाल था कि बीएसपी चुनाव नहीं लड़ी तो उसका फायदा समाजवादी पार्टी को गया है। तो ये ये एक एक दिन में ये सारा विश्लेषण करना संभव नहीं है। वोट शेयर आएंगे, वोट शेयर का डिवीजन होगा कि कौन से एरिया से कहाँ से वोट शेयर कितना गया है, उसके पश्चात ही हम बता पाएंगे कि क्या अनुसूचित वर्ग ने एन मास किसी को वोट किया है, जो वोट जाता जनरली।
हमने बीएसपी का जिक्र इसलिए किया था, हमने बीएसपी का जिक्र इसलिए किया था जो आपने अनुसूचित जातियों की बात की, दलित वोटरों के बारे में माना यह जा रहा था कि लोकसभा चुनाव में दलित वोटरों ने आपको खुलकर समर्थन किया। क्या अब दलित वोटर हिंदुत्ववादी शक्तियों से दूर जा रहे हैं? इसका संदेश ये ये मान सकते हैं? आप लोग इस पर विश्लेषण करेंगे?
नहीं, पहली बात तो है नहीं, पहली बात तो है कि भारतीय जनता पार्टी कोई पोलराइजिंग फोर्स बिल्कुल नहीं है, जिसका आप बड़ा ओब्लिकली हिंट कर रही हैं कि हिंदुत्ववादी ताकतें। हमारा ताकत सिर्फ एक ही है, वो ताकत है विकास की ताकत और डेवलपमेंट का एजेंडा। इसी एजेंडे को लेकर हम लोकसभा के चुनाव में भी आए थे और आगे भी हमेशा इसी एजेंडे को लेकर हम चलेंगे।
हम्म।
मैं आपको याद दिलाऊं कि जो नेशनल काउंसिल हुआ था उसमें नरेंद्र मोदी जी ने बड़े स्पष्ट रूप से कहा था कि हमारा एजेंडा डेवलपमेंट का है और डेवलपमेंट के
अगर विकास का मुद्दा इतना बड़ा था संबित, तो फिर आप लोगों ने लव जिहाद के मुद्दे को उत्तर प्रदेश में इतना ज्यादा क्यों उछाला? आपके नेता बार-बार इस पर आकर बयान क्यों देते रहे? अगर ये स्थिति स्पष्ट हो जाती तो शायद, अगर आप लोग विकास के मुद्दे पर ही चुनाव लड़ते तो शायद ज्यादा आसान रहता। मुझे लगता है कि ज्यादा सीटें भी आप लोग जीत के लाए होते।
नहीं, यहाँ तक लव जिहाद का सवाल है, कई बार मैं भी आपके चैनल में आया और जितने भी हमारे प्रवक्ता डिबेट करते थे हमने तो बिल्कुल सिरे से नकारा था।
जी।
राजनाथ जी ने भी नकारा कि तो हमारा विषय नहीं है, और हमारा जो रेजोल्यूशन वृंदावन में अपनाया गया उस रेजोल्यूशन में भी लव जिहाद का कहीं मेंशन नहीं है।
लेकिन उत्तर प्रदेश के तमाम नेता और उत्तर प्रदेश में जो विधानसभा के एक तरह से कमान संभाले हुए नेता थे, वो तमाम नेता बार-बार लव जिहाद का जिक्र करते रहे।
कहीं ना कहीं इसमें मैं मुझे लगता है इस पूरे विषय को मीडिया ने भी बढ़ चढ़ा के
फिलहाल हम आपको धन्यवाद करना चाहेंगे। उम्मीद है कि आने वाले दिनों में आप लोग आत्ममंथन जरूर करेंगे कि आखिर हार की वजहें क्या रहीं। बहुत बहुत शुक्रिया संबित। और आगे बढ़ें उससे पहले देखते हैं कि दरअसल किस तरह से विधानसभा चुनाव के नतीजे, नतीजे आए और क्या संदेश देते रहे।
उपचुनाव के नतीजों से समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के खेमे में जश्न का माहौल है। 33 विधानसभा सीटों के उपचुनाव में बीजेपी को नुकसान हुआ है। उत्तर प्रदेश की एक लोकसभा और 11 विधानसभा सीट के उपचुनाव में समाजवादी पार्टी ने शानदार वापसी की है। मैनपुरी लोकसभा सीट के अलावा समाजवादी पार्टी ने आठ विधानसभा सीटों पर जीत दर्ज की है। बीजेपी ने तीन सीटों पर कामयाबी हासिल की। इन सभी सीटों पर पहले बीजेपी और उसके सहयोगी दलों का कब्जा था। बीजेपी ने नतीजों को निराशाजनक बताया है। समाजवादी पार्टी ने जीत का श्रेय राज्य सरकार की नीतियों को दिया है।
और जनता के बीच में मैं आपको विश्वास दिला सकता हूँ कि ये परिणाम आने के बाद समाजवादी पार्टी पूरी जिम्मेदारी से विकास और खुशहाली के रास्ते को आगे बढ़ाने का काम समाजवादी पार्टी करेगी।
आत्ममंथन चिंतन करके अपने ही ऑर्गेनाइजेशन को स्ट्रांग करे। केंद्र तो अपना काम कर ही रही है, अच्छा कर रही है, मगर हमारी जो लोकल इकाई है वह भी अच्छा काम करे, ये हम शिक्षा जरूर लेंगे।
रिजल्ट हमारे लिए, कांग्रेस के लिए संतोषजनक नहीं है बिल्कुल, और हमें काफ़ी और भी चीज़ें करने की ज़रूरत है, वहाँ पर उसका हम स्वीकार करते हैं।
बीजेपी को अपने गढ़ गुजरात में भी कांग्रेस से कड़ी टक्कर मिली है। वहाँ नौ विधानसभा सीटों के उपचुनाव में बीजेपी को छह और कांग्रेस को तीन सीटें हासिल हुई। वडोदरा लोकसभा सीट से बीजेपी की रंजना बेन भट्ट जीत तो गई, लेकिन जीत का फासला आधे से भी कम हो गया।
तकरीबन 32 असेंबली का बाई इलेक्शन हुआ और तीन लोकसभा में, तीन में भी बीजेपी को एक बड़ौदा वाली मिली, वो भी जो मार्जिन था वो कम हो गया।
राजस्थान में बीजेपी सरकार को झटका लगा है। चार सीटों पर हुए उपचुनाव में कांग्रेस ने बीजेपी से तीन सीटें छीन ली हैं। बीजेपी ने कोटा दक्षिण पर कब्जा बरकरार रखा है। बीजेपी के लिए राहत की बात यह है कि पश्चिम बंगाल में पार्टी का खाता खुल गया है। बीजेपी ने बसीरहाट सीट जीत ली है, वहीं चौरंगी सीट टीएमसी ने जीती है।
लिए हमें असेंबली जाने का पहली दफ़े मौका मिला। मुझे लगता है एक पब्लिक मूड को भी दिखाता है और ये हम लोगों को एक तरीके से भरोसा भी देता है कि 2016 तक कि आप मेहनत करेंगे।
आसाम में तीन विधानसभा सीटों के लिए हुए उपचुनाव में बीजेपी, कांग्रेस और एआईयूडीएफ को एक एक सीट मिली है। सिक्किम की रंगंग यंगंग सीट से निर्दलीय और त्रिपुरा की मानू सीट पर सीपीएम को जीत हासिल हुई है। आंध्र प्रदेश की नंदीगामा सीट पर तेलुगु देशम पार्टी का कब्जा हो गया। तेलंगाना की मेडक लोकसभा सीट पर टीआरएस ने कब्जा बरकरार रखा है। मोहम्मद फातेह टीपू के साथ प्रणब गोस्वामी, Rajya Sabha TV.
और अभी रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद लौटते हैं कुछ और खबरों के साथ। प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी आज पहली बार अपने गृह राज्य गुजरात पहुँचे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल यहां चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग से मेजबानी करेंगे, उनसे मुलाकात करेंगे। जिनपिंग तीन दिनों के भारत दौरे के लिए कल दोपहर अहमदाबाद पहुँच रहे हैं। मोदी ने कहा है कि गुजरात की धरती पर चीन के राष्ट्रपति से बातचीत बेहद अहम है। अहमदाबाद में स्वागत कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि गुजरात का अनुभव केंद्र में सरकार चलाने में मदद कर रहा है।
સંગઠનમાંથી જે પ્રાપ્ત કર્યું એ બધી બાબતો આજે દિલ્હીમાં મને સરકાર ચલાવવામાં ખૂબ મદદરૂપ થાય છે. એ અનુભવ મને લેખે લાગ્યો છે.
चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के भारत पहुँचने के पहले चीन ने दक्षिण चीन सागर में तेल ब्लॉक को लेकर भारत वियतनाम समझौते पर समर्थन देने से किनारा कर लिया है। ये समझौता सोमवार को राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी और वियतनाम के राष्ट्रपति की मौजूदगी में हुआ। यही नहीं, चीन के राष्ट्रपति ने भारत आने से पहले मालदीव और श्रीलंका की यात्रा करके भी एक संदेश देने की कोशिश की है।
अभी सोमवार को भारत और वियतनाम के बीच तेल कुओं के लिए समझौता हुआ था और मंगलवार को चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने साफ शब्दों में कह दिया कि वो इस समझौते का समर्थन नहीं करेगा, क्योंकि ये विवादित क्षेत्र है और उसके अधिकांश हिस्से पर चीन का अधिकार है।
我们认为，长期以来，中印保持了边境地区的和平与安宁，这一问题没有影响中印关系的发展。所以我们希望两国要继续努力。
保持，继续保持。
चीन के इस बयान को दोनों देशों के बीच चल रहे तू डाल डाल मैं पात पात की प्रतियोगिता का परिणाम माना जा रहा है। शी जिनपिंग की मालदीव और कोलंबो यात्रा भी उसी तरह की रणनीति के तहत है, जैसी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जापान और राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की वियतनाम यात्रा और भारत की एक्ट ईस्ट नीति।
Uh, views. So many Chinese do think that India might be following a path where they are trying to encircle China. For example, the relationship with Japan is viewed with suspicion. Relationship with Vietnam is viewed with suspicion.
हालाँकि चीन का मिजाज समझने वाले विशेषज्ञों का मानना है कि इन मतभेदों के बावजूद शी जिनपिंग की यात्रा के परिणाम सकारात्मक ही रहेंगे, क्योंकि चीन के सामने फिलहाल भारत का कोई विकल्प नहीं है।
For Chinese companies, there is no option. So for Chinese president, there is no option as of now but to come and capture the Indian market. So there's a competition between Japan, between China, between US, between Europe, and who gets the biggest chunk of Indian market.
इसी आशा को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शी जिनपिंग की अगवानी की तैयारियों का जायजा लेने अहमदाबाद पहुँच गए हैं। चीन का इतिहास रहा है कि वो व्यापार और रणनीतिक मामलों को एक दूसरे से अलग रखता है। भारत भी अब उसी तरीके से चीन को जवाब देने की कोशिश में है।
भारत के लिए चीन एक राजनीतिक चुनौती भी है और एक आर्थिक अवसर भी। भूटान से लेकर आसियान तक भारत ने जहाँ अपनी सक्रियता बढ़ाकर चीन को राजनयिक तौर पर जवाब देने का प्रयास किया है, वहीं चीन की आर्थिक और तकनीकी क्षमता के उपयोग का खाका खींचकर भारत ने अपने को मजबूत बनाने का प्रयास किया है। अब देखना यह है कि टकराव और सहयोग का रास्ता दोनों देशों को कहाँ ले जाता है। कैमरा पर्सन सिद्धार्थ के साथ राज्यसभा टेलीविजन के लिए दिल्ली से अखिलेश सुमन।
चीनी राष्ट्रपति की यात्रा से ठीक पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दोनों देशों के रिश्तों में नया अध्याय शुरू होने की बात कही है। दिल्ली में चीन के पत्रकारों से बातचीत करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा है कि भारत और चीन इतिहास से जुड़े हैं, संस्कृति से बंधे हुए हैं और समृद्ध परंपराओं से प्रेरित रहे हैं। एक दूसरे के साथ मिलकर दोनों देश समस्त मानव जाति के लिए उज्जवल भविष्य का निर्माण करेंगे। जम्मू कश्मीर की खबर का रुख करते हैं। जम्मू कश्मीर में तेरह दिन से बंद जम्मू श्रीनगर हाईवे भी आज खोल दिया गया है। मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला ने पुनर्वास कार्यों को चरणबद्ध तरीके से अंजाम देने की बात कही है। दूसरी तरफ वायुसेना प्रमुख एयर चीफ मार्शल अरूप राहा ने आज श्रीनगर का दौरा करके हालात का जायजा लिया है।
आपदाएँ चाहे कितनी बड़ी हों, हर मुश्किल के बाद राहें खुल जाती हैं। बाढ़ की वजह से करीब तेरह दिन से बंद पड़ा जम्मू श्रीनगर हाईवे मंगलवार को खुला। इस हाईवे पर यातायात बहाल होने से प्रशासन ने राहत की सांस ली और वाहन चालकों के चेहरे पर भी खुशी लौटी।
आज मेरी पहली गाड़ी है जो स्टार्ट हो रही है, आगे जा रहे हैं।
बहुत खुशी हो रही है आज 10-12 दिन के बाद निकल रहे हैं। बहुत कोशिश की इन लोगों ने कि ये रोड खोलने में।
जम्मू में बाढ़ पीड़ितों के लिए खास इंतजाम किए गए हैं। पीड़ितों के लिए निःशुल्क बस सेवाएँ, खाना और इलाज मुहैया कराया जा रहा है। लापता लोगों की पूछताछ के लिए चौबीसों घंटे निःशुल्क हेल्पलाइन सेवा शुरू की गई है।
जो लोग वहाँ से निकल के विक्टिम्स आ रहे हैं उनकी सुविधा के लिए यहाँ पर भी लंगर लगाया गया है। साथ ही साथ में मेडिकल फैसिलिटी भी प्रोवाइड की गई है।
पुनर्वास के काम योजनाबद्ध तरीके से किया जा रहे हैं। इसी कड़ी में सफाई के काम के लिए श्रीनगर को तीन भागों में बांटा गया है। कृति मिश्रा के साथ रविंद्र सिंह श्योराण, Rajya Sabha TV, श्रीनगर।
जम्मू कश्मीर में बाढ़ का पानी उतरने लगा है, लेकिन इसके साथ ही वादी में महामारी का खतरा भी बढ़ गया है। डॉक्टर्स और दवाइयों की कमी से ये समस्या और गंभीर हो रही है।
ऐसे हालात में जाएँ तो कहाँ जाएँ? दर उजड़े, दयार उजड़ा, बाढ़ ने सब कुछ छीन लिया। उस पर अब महामारी का सताता डर। सेना के मेडिकल कैंप के बाहर लंबी कतार में इलाज के लिए खड़े इन लोगों का दर्द और मायूसी कुछ ऐसी ही है। इलाके के ज्यादातर अस्पताल पानी में डूबे हैं। ऐसे में सेना के मेडिकल कैंप ही एकमात्र सहारा है।
The most problem will be this waterborne diseases. So what we are requesting, you know, all the volunteers, they must get some vaccines for hepatitis A vaccine and for uh, typhoid vaccines, whatever possible. So if we, because with these vaccines, we go, we can go to the public again and vaccinate them.
कैंपों में रह रहे लोगों की मुसीबत भी कम नहीं है। वक्त पर खाना नहीं मिल पाने की वजह से मधुमेह के रोगियों का बुरा हाल है। इंसुलिन की कमी के साथ साथ उसे स्टोर करने की भी सुविधा नहीं है।
डायबिटिक पेशेंट होते हैं, ये ज़्यादा रिस्की होते हैं। अभी इंसुलिन की बहुत बहुत ज़रूरत है। जो भी यहाँ पर हमारे इंटीरियर एरियाज़ में डायबिटिक पेशेंट है, उनको बराए करम उनको देखना है, उनके तरफ कैसे ध्यान दिया जाएगा।
इस बीच महामारी पर रोकथाम के मद्देनजर काम में तेजी लाई जा रही है। महामारी पर रोकथाम के लिए केंद्र सरकार राज्य की भरपूर मदद का ऐलान पहले ही कर चुकी है। श्रीनगर से कृति मिश्रा के साथ रविंद्र श्योराण, Rajya Sabha TV.
उज्जैन के विक्रम विश्वविद्यालय के कुलपति के साथ मारपीट का मामला सामने आया है। कुलपति जवाहर कौल ने जम्मू कश्मीर के छात्रों के, के लिए मदद की अपील की थी और इससे नाराज होकर विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने विश्वविद्यालय में तोड़फोड़ की।
ये तस्वीरें हैं उज्जैन के विक्रम विश्वविद्यालय की। सोमवार को विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने यहाँ जमकर तोड़फोड़ की। विश्वविद्यालय प्रशासन ने अपने छात्रों से जम्मू कश्मीर के छात्रों को मदद की अपील की थी। नाराज लोगों ने इसका गुस्सा कुलपति जवाहर कौल पर निकाला। 20-25 लोगों पर एफआईआर दर्ज करके पुलिस तोड़फोड़ के वीडियो की जांच कर रही है।
कौन थे क्या थे मैं तो किसी को पहचानता नहीं हूँ और उसके उन्होंने फिर वहाँ जो है तोड़ फोड़ करी और चले गए।
एफआईआर दर्ज किया गया है और एफआईआर के बाद हमारे पास कुछ सीडी उपलब्ध हुए हैं। कुछ मीडिया आप बंधु जो हैं उन लोगों के पास भी ये चीज़ें उपलब्ध हैं। उनसे भी मैंने मांग की है कि आप लोग भी मुझे सीडी उपलब्ध कराएँ।
उज्जैन में इसी तरह की घटना में एक प्रोफेसर को अपनी जान गंवानी पड़ी थी। 26 अगस्त 2006 को एबीवीपी के कुछ छात्रों ने माधव कॉलेज के प्रोफेसर सबरवाल की पिटाई कर दी थी, जिसमें उनकी मौत हो गई थी। हालाँकि इस मामले में नागपुर सेशन कोर्ट ने 2009 में सभी आरोपियों को बरी कर दिया था। ये सभी आरोपी एबीवीपी से जुड़े थे। Bureau report, Rajya Sabha TV.
एक ब्रेक के लिए रुकेंगे, ब्रेक के बाद लौटते हैं कुछ और खबरों के साथ। पूर्व सीएजी विनोद राय का कहना है कि उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह पर कोई व्यक्तिगत आरोप नहीं लगाए हैं। उन्होंने कहा है कि चूँकि मनमोहन सिंह उस वक्त सरकार की अगुवाई कर रहे थे, इसलिए मुखिया के तौर पर उनकी जिम्मेदारी सबसे ज्यादा बनती है। इससे पहले पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने विनोद राय के कथित दावों को पहले ही खारिज कर दिया था। उधर कांग्रेस नेता संजय निरुपम ने भी विनोद राय को मानहानि का नोटिस भेजा है। निर-, संजय निरुपम ने विनोद राय के दावों को भी निराधार बताया है।
हम लोग जब ऑडिट करते हैं, ऑडिट करने के बाद ये सब चीज़ें हम लोग मंत्रियों से या प्रधानमंत्री से ये बात नहीं पूछते हैं। हम लोग केवल जो रिकॉर्ड देखते हैं, रिकॉर्ड के बेसिस पे हम लोग सवाल उठाते हैं और उसका जवाब आता है तो उसको हम रिपोर्ट में इंक्लूड करते हैं।
केंद्र सरकार ई रिक्शा के परिचालन को लेकर 10 दिनों में अधिसूचना जारी कर देगी। केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्रालय ने आज इस संबंध में एक ड्राफ्ट नोटिफिकेशन जारी किया, जिसमें कहा गया है कि ई रिक्शा के रजिस्ट्रेशन के साथ इसकी अधिकतम गति को 25 किलोमीटर प्रति घंटा रखा जाएगा। ई रिक्शा में ड्राइवर को छोड़कर अधिकतम 4 यात्री ही बैठ सकेंगे और 40 किलोमीटर 40 किलो का सामान ले जाया जा सकेगा। सरकार इसके लिए केंद्रीय मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी में संशोधन करेगी।
दस दिन में ये उनसे जनता से सुझाव मांग रहे हैं और दस दिन के बाद इसको नोटिफाई करेंगे और उसके बाद ई रिक्शा चल पाएँगे। तो अगर दस दिन के अंदर ई रिक्शा लागू हो जाते हैं, चलने लग जाते हैं, तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर आंदोलन होगा दिल्ली के अंदर।
ई रिक्शा के लिए जा रहे हैं, किसके लिए जा रहे हैं, उनके मन में स्क्रिप्ट क्या है, माफ़ी मांगने जा रहे हैं या पीछे से कुछ कहने जा रहे हैं। अब ये तो उनके मन में क्या स्क्रिप्ट लिखी हुई है वो तो केजरीवाल साहब बता सकते हैं अपनी स्क्रिप्ट को, मैं तो बता नहीं सकता कि किस तरीके से मीडिया में वो बने रहे लगातार।
और अब खबर भारत के मंगलयान की। ठीक आठ दिन बाद भारत का महत्वाकांक्षी मार्क, मार्स ऑर्बिटर मिशन 24 सितंबर को मंगल ग्रह के वातावरण में प्रवेश करेगा। अंतरिक्ष में इसने अंठानवे फीसदी से ज़्यादा सफ़र तय कर लिया है और मंगलयान अब मंगल ग्रह से करीब एक दशमलव तीन शून्य करोड़ किलोमीटर की दूरी पर ही है। 22 सितंबर को इसका लिक्विड इंजन का टेस्ट फायरिंग होगी और इससे पहले 14 और 15 सितंबर को इसकी सारी कमांड फीड की जा चुकी है। Indian deep space network Bengaluru के अलावा अमेरिका के गोल्डस्टोन, स्पेन के मैड्रिड, ऑस्ट्रेलिया के कैनबरा और वहाँ के स्पेस रिसर्च सेंटर से इसकी निगरानी की जा रही है। अंतरिक्ष में भारत की ऊंची उड़ान पर केंद्रित Rajya Sabha TV की खास पेशकश भी आप देख सकते हैं रोजाना शाम साढ़े सात बजे। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।